Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with CBSE तथा ICSE द्वारा आयोजित परीक्षा में शारीरिक रूप से असक्षम बच्चों को सुविधा प्रदान करने संबंधी प्रावधान यानी provisions for facilitating differently abled in examination by CBSE and ICSE. इस सब्जेक्ट के कुछ टॉपिक्स हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो वीडियोस को गेट कर सकते हैं। सेकेंड ईयर की प्लेलिस्ट है जिसका टाइटल है b.ed 2nd year। तो इसके अंदर आप हर सब्जेक्ट से रिलेटेड सेकेंड ईयर की जितनी भी वीडियोस हैं हर सब्जेक्ट की ले सकते हैं आप उसमें से। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। इसके अंदर हम CBSE और ICSE के बारे में पढ़ेंगे जो डिसेबल बच्चों को सपोर्ट करती हैं और उनके क्या-क्या प्रावधान निकाले गए हैं, इसके बारे में हम सबसे पहले इसके अंदर पढ़ेंगे। फ्रेंड्स सबसे पहले हम देखेंगे इसका डिस्क्रिप्शन, इंट्रो देखेंगे हम। इसके अंदर क्या है, CBSE और ICSE बोर्ड द्वारा आयोजित परीक्षा योजनाओं में किसी भी प्रकार से शारीरिक रूप से अक्षम छात्रों की ओर विशेष ध्यान एवं आवश्यक व्यवस्था की गई है। मतलब जो ICSE बोर्ड है और CBSE बोर्ड है, इन बोर्डों में क्या किया गया है, आयोजित परीक्षाएं, जो परीक्षाएं ये आयोजित करती हैं, जो इनकी योजनाएं हैं, उनमें क्या किया गया है, शारीरिक रूप से जो बच्चे अक्षम होते हैं यानी जो डिसेबल बच्चे होते हैं, उन छात्रों के लिए विशेष ध्यान दिया गया है और बहुत ही महत्वपूर्ण और आवश्यक व्यवस्थाएं उनके लिए बनाई गई हैं। उनके लिए कई अन्य प्रकार की facilities भी निर्धारित की गई हैं। आगे है, जो उनकी विभिन्न परीक्षाओं में प्रदर्शन अथवा निष्पादन पर प्रभाव डालती हैं। मतलब जो उनकी परीक्षाएं हैं उनके प्रदर्शन पर, उनकी प्रेजेंटेशन पर और उनके निष्पादन पर प्रभाव डालती हैं। क्या प्रभाव डालती हैं, जो ये नई नई facilities CBSE और ICSE के द्वारा बनाई गई हैं। आगे है, दोनों बोर्ड द्वारा शारीरिक अक्षम छात्रों हेतु निश्चित नियम एवं कानून प्रदान किए गए हैं। मतलब इन दोनों ही बोर्ड्स ने यानी ICSE और CBSE बोर्ड ने क्या किया है, जो फिजिकली डिसेबल है स्टूडेंट्स उनके लिए क्या किया है, नए नए नियम रूल्स बनाए हैं और नए नए कानून बनाए हैं। तो आगे हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे CBSE से। CBSE के अंदर हम सारी चीज़ें देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे CBSE द्वारा आयोजित परीक्षा में, जो परीक्षा आयोजित की जाती है CBSE द्वारा, उसके अंदर शारीरिक रूप से असक्षम बालकों की दी गई सुविधाएं, उनको मतलब क्या-क्या सुविधाएं दी जाती हैं जब उनके एग्जाम्स होते हैं CBSE बोर्ड में। तो सबसे पहला है चिकित्सा प्रमाण पत्र, यानी उनको एक मेडिकल सर्टिफिकेट दिया जाता है कि वो बच्चा किस प्रकार से किस चीज़ से डिसेबल है, तो उसके लिए उनको एक चिकित्सा प्रमाण पत्र यानी मेडिकल सर्टिफिकेट दिया जाता है। उदाहरण में इसमें देखेंगे हम, सरकारी अस्पताल यानी जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स होते हैं, मुख्य चिकित्सा अधिकारी, जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी होते हैं राष्ट्रीय या राज्य लेवल पर, किन्हीं भी संगठनों द्वारा, राष्ट्रीय या राज्य संगठनों द्वारा असक्षम लोगों के लिए प्रमाण पत्र इत्यादि। मतलब ये लोग क्या करते हैं, इन स्टूडेंट्स को अलग अलग रूप से राज्य या राष्ट्रीय लेवल पे सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर सेकंड सेकंड में क्या है, समय में छूट, यानी जो जो परीक्षाएँ होती हैं उनमें किस तरीके से बच्चों को समय के अंदर छूट मिलती है। तो शारीरिक दृष्टि से असक्षम लोगों को परीक्षा में समय के लिए छूट। तो पहला क्या है इसके अंदर, अगर तीन घंटे का एग्जाम है, थ्री आवर्स टाइम है किसी भी एग्जाम का, जो एक नॉर्मल बच्चा होता है उसके लिए तीन घंटे का एग्जाम होता है, तो उसके लिए क्या होता है, जो डिसेबल बच्चे होते हैं उनको साठ मिनट एक्स्ट्रा दिए जाते हैं, मतलब उनको चार घंटे दिए जाते हैं। तीन घंटे तो नॉर्मल नॉर्मल बच्चे के लिए है ही, बट डिसेबल बच्चे के लिए एक घंटा पूरा एक्स्ट्रा दिया जाता है। उसके बाद है ढाई घंटे का टाइम होता है अगर परीक्षा का, अगर ढाई घंटे का एग्जाम है तो उसमें पचास मिनट एक्स्ट्रा मिलते हैं डिसेबल बच्चे को, यानी वो कितने का हो गया आपका, तीन घंटे बीस मिनट का पूरा एग्जाम हो गया ढाई घंटे वाला। आगे है दो घंटे का अगर एग्जाम है बच्चे का, अगर कोई भी नॉर्मल स्टूडेंट है कोई भी एग्जाम दे रहा है तो CBSE द्वारा, तो वो अगर दो घंटे का एग्जाम है तो उसमें चालीस मिनट डिसेबल बच्चे को एक्स्ट्रा मिलेंगे, मतलब उसका एग्जाम कितनी देर का रहेगा, दो घंटे चालीस मिनट का, यानी टोटली हम देखेंगे तीन घंटे वाले में साठ मिनट एक्स्ट्रा, ढाई घंटे वाले में पचास मिनट एक्स्ट्रा और दो घंटे वाले में चालीस मिनट एक्स्ट्रा, मतलब दस दस मिनट कम होते जाएंगे नीचे नीचे जाते हुए। तो ये है कि इतनी छूट, समय की छूट बच्चों को दी जाती है डिसेबल बच्चों को। आगे देखेंगे फ्रेंड्स, जो अन्य सुविधाएं होती हैं, अदर facilities CBSE द्वारा बच्चों को, यानी जो disable students होते हैं उनको किस प्रकार दी जाती है, कौन-कौन सी ऐसी सुविधाएं हैं। तो इसमें हम चार या पांच सुविधाएं देखेंगे। तो इसमें फर्स्ट है हमारा आसान पहुंच के लिहाज, मतलब जो एक आसान पहुंच होती है, आसान पहुंच के लिहाज से कुछ ही चयनित विद्यालयों को विशिष्ट छात्रों के लिए परीक्षा केंद्र बनाया जाता है। क्योंकि अगर किसी विद्यालय में, किसी स्कूल में उनके लिए कोई भी फैसिलिटी नहीं होगी तो वो क्यों उस उस जगह को सेंटर बनाएंगे, अगर एग्ज़ाम देना है तो क्यों उस जगह को सेंटर बनाएंगे। तो इसके अंदर है कि जिस स्कूल के अंदर ऐसी facilities होती हैं जहाँ पर विकलांग बच्चों को वो भेज सकते हैं, उसी स्कूल के अंदर वो उनका सेंटर देते हैं जहाँ पर वो एग्ज़ाम देने जाएं। सेकंड है, दृष्टिबाधित छात्रों को ऐसी वीडियोस की अनुमति दी जाती है जो आवर्धक की अनुमति दी गई है। इसके अंदर इसके अंदर क्या है, मतलब जो ब्लाइंड बच्चे होते हैं उनके लिए क्या होता है, यदि वो पूरे ब्लाइंड हैं या फिर उन्हें थोड़ा बहुत दिखाई देता है या आ, उनको ज़रूरत है किसी अदर राइटर की, तो उनके अंदर क्या होता है, उनको एक वीडियो आवर्धक की अनुमति दी जाती है।
थर्ड है इसके अंदर हमारा शारीरिक रूप से असक्षम छात्रों को कंप्यूटर उपलब्ध उपलब्ध कराया जाता है। मतलब क्या कराया जाता है, एग्जाम सेंटर पे उनको कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाता है, जिसका जिक्र उसके स्वास्थ्य प्रमाण पत्र में सक्षम प्राधिकारी द्वारा किया जाता है। मतलब जो उसका एक सर्टिफिकेट दिया जाता है उसको मेडिकल सर्टिफिकेट, उसके अंदर ये दिखा, ये पहले से ही इंक्लूड होता है कि उनको एक कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाएगा। नेक्स्ट है इसके अंदर फिफ्थ जिसके सॉरी फोर्थ जिसके अंदर है केंद्र अधीक्षक द्वारा विकलांग छात्रों की उत्तर पुस्तिका अलग से भेजी जाती है। मतलब अगर उन्होंने एग्जाम दिया है तो उनकी जो आंसर शीट होगी वो अलग से भेजी जाएगी ताकि वो अलग से चेक होकर आए। नेक्स्ट हम देखेंगे जो विकलांग छात्र होते हैं उनकी समावेशी शिक्षा हेतु विद्यालय के लिए दिशा निर्देश, ऐसी कौन सी गाइडलाइंस Inclusive एजुकेशन के लिए जो स्कूल्स हैं उनको दी जाती है, यानी guidelines of inclusive education of children with disabilities to schools. तो इसके अंदर है CBSE द्वारा संबंधित मान्यता प्राप्त विद्यालय को सुझाव, जो मान्यता प्राप्त विद्यालय होते हैं उनको CBSE द्वारा कौन-कौन से सुझाव दिए जाते हैं। तो फर्स्ट है इसके अंदर सुनिश्चित करें, पहले ही सुनिश्चित कर लिया जाता है कि विशेष ज़रूरतों वाले बच्चे, जो मतलब स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं, उनको किसी भी बच्चे को मुख्य धारा शिक्षा में प्रवेश से वंचित नहीं किया जाए, नहीं किया गया है। मतलब ये क्या कहना चाह रहा है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं स्पेशल नीड वाले, उनको मुख्य धारा शिक्षा में जो एक शिक्षा है उसके अंदर प्रवेश से वंचित नहीं किया गया है, मतलब उनको एडमिशन देना ही देना है। सेकंड है इसके अंदर विद्यालय में शारीरिक असक्षम छात्रों की भर्ती की निगरानी, मतलब जो विद्यालय में शारीरिक असक्षम यानी फिजिकली लेवल पे डिसेबल बच्चे होते हैं उनकी भर्ती पर निगरानी होती है कि ये बच्चों को एडमिशन दे रहे हैं या नहीं। थर्ड है इसके अंदर विशेष आवश्यक वाले, विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं उनको बच्चों की शिक्षा के लिए आवश्यक पुनर्निरीक्षण कक्षा संगठन, मतलब एक ऐसा संगठन कक्षा संगठन बनाया जाता है जहां पर पुनर्निरीक्षण किया जाता है और उनके लिए facilities प्रोवाइड कराई जाती हैं। फोर्थ है इसके अंदर जिसमें है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों सहित सभी छात्रों, जो भी जितने भी बच्चे होते हैं वहाँ पर, उसमें डिसेबल और नॉर्मल स्टूडेंट्स दोनों हैं, उनकी आवश्यकता के माध्यम से मौजूदा भौतिक बुनियादी ढांचे, मतलब जो भौतिक बुनियादी ढांचे हैं, डेस्क वगैरह हो गए, स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, और शिक्षण विधियाँ यानी जो टीचिंग मेथड्स होते हैं उनको संशोधित करना, उनको संशोधित पहले से किया जाता है। एंड फिफ्थ है इसके अंदर हमारा प्राथमिक तथा माध्यमिक यानी प्राइमरी लेवल पर और सेकेंडरी लेवल पर, दोनों ही लेवल पर समावेशी शिक्षा यानी Inclusive एजुकेशन में शिक्षकों के नियमित सेवा प्रशिक्षण सुनिश्चित करें। मतलब इसके अंदर क्या है कि अगर प्राथमिक विद्यालय है या फिर माध्यमिक विद्यालय है, दोनों में ही एजुकेशन, Inclusive एजुकेशन को लेके शिक्षक यानी टीचर्स जो है उनके नियमित सेवा, उनकी जो नियमित रूप से रेगुलर एक सर्विस जो होती है उसका प्रशिक्षण सुनिश्चित करना चाहिए।
आगे देखेंगे इसके अंदर अभी तक हमने CBSE के बारे में देखा कि उनकी क्या-क्या रणनीतियां हैं, क्या-क्या दिशा निर्देश या गाइडलाइंस वो देते हैं स्कूल्स को CBSE द्वारा। आगे है अब इसमें सेकंड हम देखेंगे ICSE द्वारा भिन्न प्रकार के योग्य छात्रों को परीक्षा संबंधी सुविधाओं का प्रावधान, यानी जो प्रोविजंस होते हैं, provision pertaining to appearing in examinations for facilities to differently abled student by ICSE। तो इसके अंदर हम इसका इंट्रो देखेंगे। ICSE बोर्ड के स्कूली पाठ्यक्रम निर्धारण हेतु भारतीय स्कूली शिक्षा परिषद यानी ICSE जो है उसमें सतत प्रयासरत तथा जवाबदेही है। आगे क्या है इसमें, यह परिषद सेकेंडरी स्कूल यानी जो सेकेंडरी स्कूल्स होते हैं उनकी परीक्षा में यानी टेंथ और ट्वेल्थ की परीक्षाओं में तथा भारतीय स्कूल प्रमाण पत्र, जो भारतीय स्कूल प्रमाण पत्र होता है उसमें आईएससी में कक्षा इलेवेंथ और ट्वेल्थ की परीक्षा में परीक्षा के लिए क्या करते हैं तथा विभिन्न विषयों के पाठ्यक्रम तैयार करती है। मतलब ये इन सारी क्लासेस के लिए क्या करती है, विभिन्न पाठ्यक्रम तैयार करती है पहले से ही। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर विकलांग विद्यार्थियों को दी जाने वाली सुविधाएं क्या-क्या हैं ICSE के अंदर। Facilities and concessions to differently abled students. तो इसके अंदर क्या है, जो छात्र विकलांग है या अल्पकालिक रूप से चोटग्रस्त है या तो उन्हें कोई ऐसी चोट लगी है जिसकी वजह से विकलांगता है या वो पहले से ही विकलांग है आदि को परिषद द्वारा विशेष प्रकार की सुविधाएं तथा रियायतें प्रदान की जाती हैं ICSE के द्वारा। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर विकलांग छात्रों को ICSE द्वारा दी जाने वाली छूट यानी कंसेशन ऐसे कौन से हैं, concession provided by ICSE to disabled student. तो प्रवेश में समय मतलब जो एडमिशन्स होता है उसके अंदर उन्हें और समय दिया जाता है। ICSE से मान्यता प्राप्त विद्यालय असमर्थियों से विकलांगता के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते। यदि यह साबित हो गया तो परिषद उस विद्यालय को मान्यता प्राप्त से, मतलब उसको अगर मान्यता मिली हुई है तो उससे मान्यता को रद्द कर सकता है अगर उन्होंने प्रवेश नहीं दिया गया दिया तो। ऐसी तर, इस तरीके से उनको ऐसे दंड दिए जा सकते हैं या उस स्कूल को मान्यता प्राप्त होने से रद्द किया जा सकता है। नेक्स्ट है इसके अंदर विद्यालय में छूट। अब तो अभी तक तो हमने देखा कि प्रवेश के समय पर क्या facilities उन्हें मिलती हैं। facilities क्या है कि उनको आप ये नहीं कह सकते कि आपको इस स्कूल में एडमिशन नहीं मिलेगा, और ऐसा अगर किया तो ICSE द्वारा क्या किया जाता है, उस उस स्कूल को मान्यता प्राप्त होने से रद्द किया जा सकता है। सेकंड है इसके अंदर विद्यालय से छूट, यानी विद्यालय से क्या छूट मिलती है, ढांचागत सुविधा, यानी जो उस स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाया जाता है वो ऐसा बनवाया जाता है ताकि विकलांग स्टूडेंट्स को वहां पर कोई भी असुविधा ना हो। बी है इसके अंदर हमारे इसके दो पार्ट हैं, ए और बी, सेकंड वाले पार्ट के, सेकंड वाले पॉइंट के, और बी है इसमें उपस्थिति यानी अटेंडेंस वहां पर पूरी दी जाती है उनको। अगर बच्चे एक्टिव हैं क्लास की एक्टिविटीज़ के अंदर। थर्ड है इसके अंदर हमारा परीक्षा के समय छूट, यानी ड्यूरिंग एग्जामिनेशन। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एग्जाम के टाइम पर भी उनको एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है ताकि वो अच्छे से अपना पेपर कर सकें। फोर्थ है हमारा इसके अंदर प्रयोग प्रशिक्षा, जो प्रयोग वाली परीक्षा होती है उसमें छूट दी जाती है, मतलब जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस होते हैं उसमें बच्चों को छूट दी जाती है। फिफ्थ है इसके अंदर लेखन प्रदान में छूट, यानी जो स्क्राइब्स होते हैं उसके अंदर भी इनको छूट दी जाती है। नेक्स्ट है इसमें सिक्स्थ हमारा, जिसमें है टंकण सुविधा में छूट, यानी टाइपिंग फैसिलिटीज में उनको छूट प्रदान की जाती है। सेवन्थ पॉइंट है हमारा इसके अंदर प्रश्न पत्र को पढ़ने में छूट, यानी जो प्रश्न पत्र पत्र है उसको पढ़ने में छूट दी जाती है, यानी reading out the question paper. Eighth है इसके अंदर अस्पताल अस्पताल से प्र, जो प्रशिक्षा सॉरी परीक्षा होती है उसके प्रावधान में छूट दी जाती है, यानी provisions for answering the exam in a hospital. आगे क्या है नाइन्थ इसके अंदर मस्तिष्क पक्षाघात वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए विशेष प्रावधान है, यानी special provisions for candidates with cerebral palsy, यानी इसके अंदर क्या है जो मस्तिष्क पक्षाघात वाले बच्चे होते हैं उनको विशेष प्रावधान दिए जाते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हमने हमारा प्रिपेयर किया आंसर, कौन सा आंसर था आज हमारा पूरा एक लॉन्ग क्वेश्चन हमारा इसमें रेडी हो जाता है, जिसके अंदर है CBSE तथा ICSE द्वारा आयोजित परीक्षाएं जो होती हैं उसमें शारीरिक रूप से अगर कोई भी अक्षम या कोई भी disable students है उसको क्या-क्या सुविधाएं प्रदान की जाती हैं, ऐसे कौन-कौन से प्रोविजंस बनाए गए हैं, ऐसी कौन-कौन सी facilities बनाई गई हैं। तो thank you so much friends for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको इस टॉपिक में से कोई भी पॉइंट हटाना है, अपना कोई भी पॉइंट ऐड करना है तो वो आप इसके अंदर कर सकते हैं। Thank you so much friends for watching this video.